हेलो फ्रेंड्स, Bee Network में KYC स्टार्ट हो चुकी है। 22 मार्च से KYC स्टार्ट हो गई और 31 मार्च तक ये KYC चलने वाली है। और ये अपडेट इन्होंने आज ही दिया है, यानी 21 मार्च को ही ये अपडेट इन्होंने दिया है। और हमारे पास सिर्फ 10 दिन रहेंगे KYC कंप्लीट करने के लिए। तो आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं कैसे KYC कंप्लीट करनी है और इसमें क्या-क्या कंडीशन है, क्योंकि KYC कंप्लीट करने के लिए अभी कुछ कंडीशन है, बहुत कम ही लोग अभी KYC कंप्लीट कर पाएंगे। और जैसा कि आप लोग को पता है कि पहला राउंड इसका कंप्लीट हो चुका है, जितने लोगों के पास पासपोर्ट था उन्होंने अपनी KYC कंप्लीट कर ली थी, लेकिन दूसरे राउंड में भी कुछ ऐसा ही सिस्टम है। तो आपको बताते हैं KYC का क्या कंडीशन है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 21 मार्च को, यानी आज ही के दिन इन्होंने ये अपडेट दिया है, a new round of KYC will open soon. इन्होंने यहाँ पर पूरा कंडीशन बताया हुआ है कैसे KYC कंप्लीट करनी है, कौन से लोग अपनी KYC को कंप्लीट कर पाएंगे। Getting to global bees, a new round of KYC will open soon. Bee Network DAO has been making improvement for KYC and decided to open a new round of from March 22nd to March 31st for 10 days. यानी 10 दिन के लिए KYC स्टार्ट होगी 22 मार्च से लेकर 31 मार्च तक, यानी कल ही से KYC स्टार्ट हो जाएगी। Since there are still many bees who have passport and missed the last KYC, so this time we still support passport for the KYC. तो इसका मतलब यह है कि पिछली बार जितने लोगों ने मिस किया था, पिछली बार आप लोगों को पता है कि पासपोर्ट से KYC कंप्लीट हो रही थी, तो पिछली बार जितने लोगों ने मिस किया है उन्हीं लोगों के लिए अभी KYC स्टार्ट की गई है, यानी सिर्फ पासपोर्ट से ही लोग अपनी KYC कंप्लीट कर पाएंगे अभी के लिए। Please do not upload documents other than passport, यानी पासपोर्ट के अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड नहीं करना है। तो यहाँ पर बात यह आती है कि जितने लोगों के पास आईडी कार्ड है, क्योंकि पासपोर्ट तो बहुत कम लोगों के पास है और मेरे पास भी पासपोर्ट नहीं है, तो जितने लोगों के पास आईडी कार्ड है आखिर हम लोगों की KYC कंप्लीट कब होगी। तो नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है we appreciate your understanding, other identity documents will be accepted in later round, यानी आने वाले कुछ राउंड्स में, आने वाले राउंड्स में KYC का जब अगला राउंड आएगा या उससे अगला राउंड आएगा तो उसमें आइडेंटिटी से भी KYC कंप्लीट हो पाएगी। तो आप लोग को बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं कि पासपोर्ट से ही सिर्फ KYC कंप्लीट होगी, आईडी कार्ड से KYC नहीं कंप्लीट होगी। यहाँ पर ये इंप्रूवमेंट करेंगे, KYC आईडी कार्ड से भी कंप्लीट होगी, लेकिन अभी के लिए यहाँ पर पासपोर्ट से ही KYC कंप्लीट होगी। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है please rest assured that we will try our best to make it easier for everyone to pass the KYC। यानी अभी KYC वही लोग कंप्लीट कर पाएंगे जितने लोगों के पास पासपोर्ट है। जितने लोगों ने पिछली बार अपनी KYC मिस की थी, यानी पासपोर्ट से KYC कंप्लीट हो रही थी, उस वक्त वो लोग KYC नहीं कंप्लीट कर पाए थे, तो वही लोग अभी अपनी KYC कंप्लीट कर पाएंगे। और बाकी हम लोगों के लिए जितने लोगों के पास आईडी कार्ड है, हमें थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ेगा, अगले राउंड तक हमें वेट करना पड़ सकता है। हो सकता है अगले राउंड तक आईडी कार्ड से KYC स्टार्ट हो जाए, और बहुत ज़्यादा चांस है कि अगले राउंड से ही KYC स्टार्ट होगी जितने लोगों के पास आईडी कार्ड है। तो अब बात यहाँ पर ये आती है कि जितने लोगों के पास पासपोर्ट है वो KYC कंप्लीट कैसे करेंगे, पूरा प्रोसेस उनको कैसे पता चलेगा, तो वो भी हम आपको बताते हैं कैसे आपको पूरा प्रोसेस पता चलेगा।
सबसे पहले तो KYC कंप्लीट करने के लिए यहाँ आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर अकाउंट का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऑप्शन KYC verification, इसी पर से क्लिक करके आपको अपनी KYC कंप्लीट करनी है। तो अभी तो यहाँ पर अगर क्लिक करें तो next round is coming soon, यानी कल से KYC स्टार्ट होगी, 22 मार्च से ये यहाँ पर ओपन होने लगेगा। तो अब जितने लोगों के पास पासपोर्ट है उनका उनको पूरा प्रोसेस कैसे पता चलेगा? तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए आपको कल की वीडियो का वेट करना पड़ेगा। कल हम आपको बताएंगे कैसे आपको पूरा प्रोसेस कंप्लीट करना है, KYC का पूरा प्रोसेस क्या है, कैसे पासपोर्ट से आप अपनी KYC को कंप्लीट कर पाएंगे। यहाँ पर हम आपको एक बात बता देते हैं, पाई नेटवर्क के बाद Bee Network दूसरा सबसे बेस्ट माइनिंग एप्लीकेशन है, इसलिए आप लोग इस एप्लीकेशन में माइनिंग जरूर करें। यहाँ पर अगर यूजर्स देखें तो 100 मिलियन इसके यूजर हो चुके हैं और माइनिंग स्पीड 0.2 भी पर आवर है। तो ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और इसकी भी प्राइस हमें बहुत अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। तो इसलिए आप लोगों को रेगुलर इसमें माइनिंग करते रहना है और ज़्यादा से ज़्यादा कॉइन को आपको इसमें कलेक्ट करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो यानी अभी के लिए वही लोग KYC कंप्लीट करेंगे जितने लोगों के पास पासपोर्ट है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके पास पासपोर्ट है या नहीं, और जितने लोगों के पास पासपोर्ट है वो लोग कैसे KYC कंप्लीट करेंगे वो हम आपको अगली वीडियो में बताने वाले हैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें ताकि सारी अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।